कॉमेडियन कपिल शर्मा के शो पर दादी की किर्दार में नजर आने वाले एक्टर अली अजगर हाली में मुकेश खन्ना के चैट शो पर पहुंचे यहां बाचित के दोरान मुकेश खन्ना ने अली के स्किर्दार को फूहर बताया इसके जबाब में अली ने कहा कि आपका परस्नल ओपिनियन है इस पर मैं आपसे कुछ नहीं कह सकता एक्टर ने साथ ये भी समझाया कि वो मेल होकर शो पर एक फिमेल करेक्टर क्यों प्ले करत हैं इंटर्व्यू के दोरान जब मुकेश ने अली से पूचा कि क्या आपको इस तरह का किरदा निवाना अश्रिन नहीं लगता तो अली ने जवाब दिया सर सबसे पहले तो एक कहना चाहूंगा कि आपका परस्नल व्यू है इसलिए मैं इस पर कुछ नहीं कहूंगा बाकी लोग हमेशा पूचते हैं कि मैं लड़का होकर भी लड़की क्यों बनता हूं तो मेरे पास इसकी दो वचा हैं पहली वचा किनाते वे अली ने कहा हमारे शो की शुटिंग का समय बहुत अलग होता था हम दिन में दो एपिसोड शूट करने के बाद फिर देरा शुटिंग क खना ने अली को टोकते वे कहा कि यह सही वज़ा नहीं है क्या हिरोई ने रात बर काम नहीं करती इसके बाद दूसरी वज़ा किनाते वे अली बोले दूसरी वज़ा यह थी कि जब हम एक लड़के को लड़की बनाते हैं तो वो ओरिजिनल करेक्टर है ही नहीं ऐसे में हम इंतहां आजादी लेकर मस्ती मजाक कर सकते हैं चुकि वो कोई ओरिजिनल करेक्टर ही नहीं तो कोई नाराज़गी भी जाहिर नहीं कर सकता अली ने 2013 से लेकर 2016 तक कॉमेडी नाइट्स विद कपल में दादी का रोल प्ले किया था वहीं 2016 से 2017 तक चले दकपल शर्मा शो में वो नानी के करेक्टर में नजर आये थे इसी के साथ परने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद झाल. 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 झाल झाल